Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग और Crypto Ki Taaza Khabar में आपका स्वागत है। और फिर से हम शेयर करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट खबरों से। और इससे बड़ी खबर क्या होगी, अमेरिका के अंदर पाँच सौ पचहत्तर ईटीएफ जो है वो लॉन्च हुए, ठीक है। अब पाँच सौ पचहत्तर ईटीएफ लॉन्च हुए 2024 में, उसमें से जो टॉप 30 हैं और टॉप 30 में जो 14 है, टॉप 14, 1 4, वो या तो bitcoin स्पॉट ईटीएफ है या इथेरियम। अब इथेरियम के स्पॉट ईटीएफ में ऑब्वियसली पैसा कमाया है, बट आप इसको ये लेके चलो कि जो लीड कर रहा है वो bitcoin के स्पॉट ईटीएफ लीड कर रहे हैं। 30 में से, मतलब 575 में से जो टॉप 30 है उसमें जो टॉप 14 है वो या तो bitcoin के स्पॉट ईटीएफ या इथेरियम के स्पॉट ईटीएफ है। उसमें से भी जो टॉप 10 है उसमें से भी टॉप 10 में जो टॉप 6 हैं वो क्या है, वो bitcoin के स्पॉट ईटीएफ है। सोचो कितना बड़ा मैसिव सक्सेस रहा है यूएस के अंदर bitcoin का स्पॉट ईटीएफ। यार मतलब इसके ऊपर इंडिया की नजर है कि नहीं, I don't know, study कर रहे नहीं कर रहे, बट आप अगर इस you know video को थोड़ा सा Like करोगे, कमेंट करोगे, शेयर करोगे तो प्रॉब्ली ये वीडियो की रीच बढ़ सकती है। तो प्लीज आप अपना काम करो। और इसमें से भी माइक्रो स्ट्रैटेजी के दो ईटीएफ हैं वो भी टॉप 30 में है। तो एक्चुअल में आप देखो तो सोचो टॉप 16, 50% ईटीएफ 575 में से टॉप 15 ईटीएफ जो है वो bitcoin या इथेरियम के स्पॉट ईटीएफ है। तो crypto का जो एपेटाइट है ना वो रियल है, मतलब आप ये देख सकते हो यहाँ पे लिस्ट, अमेजिंग अमेजिंग खबर है। और आप देखो ना पिछले हफ्ते की अगर हम बात करें तो इतना माइनर ने प्रोड्यूस किया, कितना 3150 BTC माइनर ने प्रोड्यूस किया, लेकिन जो bitcoin etf ने बाई किया, ईटीएफ कंपनीज ने, वो 15,194, ओ हो हो, फाइव एक्स bitcoin जो है वो बाई किया है ईटीएफ्स ने। टेदर ने ना थोड़ा क्लैरिफिकेशन दी है, फड हो गया था कि भाई टेदर के ऊपर जांच बैठ गई है, ये हो गया वो हो गया, और टेदर जो है वो मार्केट में you know कल परसों की बात है, टेदर ने बोला कि भाई उनके पास 82,454 BTC हैं रिजर्व्स में और 42.3 टन्स ऑफ गोल्ड है। तो USDT जिसको आप यूज करते हो उसके पीछे यूएस की ट्रेजरीज, बॉन्ड्स और you know securities तो हैं ही, लेकिन उसके पास जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है bitcoin और 42.3 टन गोल्ड। तो टेदर नहीं है, क्लैरिफिकेशन दी है। मेटा प्लैनेट जो कि एशिया का माइक्रो स्ट्रेटेजी जिसे कहा जाता है, जापान में 1000 bitcoin इनके पास हो गए हैं, 69 मिलियन यूएस डॉलर के आसपास की होल्डिंग हो चुकी है। 8% उसका शेयर बढ़ गया है मेटा प्लैनेट का। वो माइक्रो स्ट्रेटेजी को फॉलो कर रहा है। माइक्रो स्ट्रेटेजी की प्ले बुक बिल्कुल सिंपल है कि bitcoin बाय करो, ट्रेजरी एसेट मतलब सस्ता मार्केट से लोन उठाओ। यूएस में तो वैसे भी 0%, जापान में तो वैसे भी 0% के आसपास आपको लोन मिलता है, लोन लो bitcoin में डालो एंड फॉरगेट इट. तो ये प्लेबुक है, ये माइक्रो स्ट्रेटजी की प्लेबुक को बिल्कुल कॉपी कर रहा है मेटा प्लैनेट और ये हमने यहाँ पे न्यूज़ को कवर कर लिया है ईटीएफ वाली। यहाँ पे JPMorgan का कहना है कि ब्लैक रॉक का जो BUIDL है वो स्टेबल कॉइन को बीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो BUIDL है, जो यूएस की ट्रेजरीज, जो जो बेसिकली जो ट्रेजरीज हैं जिनके टोकनाइजेशन जो अगर ऑन चेन हो रही है, तो वो स्टेबल कॉइन को बीट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्टेबल कॉइन जो है वो सिक्योरिटीज में फॉल नहीं करती और जो BUIDL है, राइट, वो सिक्योरिटी की डेफिनेशन में फॉल करता है। ये JPMorgan का कहना है। और यहाँ पे कॉइन बेस ने एक ऐसा बेस्ड एजेंट जो है वो टेम्पलेट लॉन्च किया है जिसके अंदर कोई भी बंदा जाके अपना AI एजेंट बना सकता है। AI एजेंट को कुछ ही मिनटों के अंदर आप अपना वॉलेट कनेक्ट करके बना सकते हो। AI कितना हम लोग देख रहे हैं crypto में इसका यूज होने वाला है, मतलब आप कोई भी आदमी अपना AI एजेंट बना के, AI एजेंट एक तरीके का पर्सनल असिस्टेंट समझ लो जो आपके लिए पे स्टेकिंग करेगा, ट्रेडिंग करेगा, आपके भी यहाँ पे स्वैप करेगा, यील्ड फार्मिंग करेगा, कोई भी जाके अपना एजेंट बॉट्स बना सकते हो। So this is a latest trend that I am seeing कि कोई भी अब ये जो इस तरह के टेम्पलेट और इस तरह के जो AI एजेंट बनाने की जो टेम्पलेट्स हैं और जो टेक्निक्स हैं, ये सारी exchanges are going to follow और this is going to really catch up. उसके बाद मैंने यहाँ पे जो एक और चीज़ यहाँ ट्वीट की थी, I don't know आपने ट्वीट पढ़ा नहीं, बट इस ट्वीट को पढ़ लेना। मैं यहाँ पे सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि क्या होता अगर USDT फेल हो जाए तो क्या होगा, राइट। तो उसके मैंने यहाँ पे कुछ इफेक्ट्स बताए हैं कि इमीडिएट इंपैक्ट क्या होगा, शॉर्ट टर्म में इंपैक्ट क्या होगा, मीडियम टर्म में इंपैक्ट क्या होगा, बट लॉन्ग टर्म में जो उसका इंपैक्ट है वो ये है कि जब ऑब्वियसली USDT अगर फेल होता है तो पहले तो मार्केट करेक्शन होगी, no doubt about that. You know US Luna UST fail हुआ था तो फोर्टी परसेंट करेक्शन हुई थी, तो USDT फेल होने पे भी करेक्शन तो बहुत बड़ी होगी। इमीडिएट इंपैक्ट तो यही होगा। लॉन्ग टर्म में जितना पैसा USDT का है वो सारा ट्रांसफर bitcoin या इथेरियम या टॉप ऑल्ट कॉइन्स में, बट सबसे ज्यादा जो पैसा जाएगा वो bitcoin में जाएगा। तो it is a it is a very bullish news for Bitcoin in the long run, but in short term definitely it will have much of an huge impact on the market. तो ये था। और यहाँ पे चाइना एक अजीबो-गरीब प्रॉब्लम से गुजर रहा है। चाइना रेट कट कर रहा है लेकिन वहाँ कंजम्पशन बढ़ नहीं रही, वहाँ डिमांड नहीं बढ़ रही, और ये भी अजीबो-गरीब प्रॉब्लम है कि वो रेट कट करता जा रहा है। उसने अब 25 बेसिस पॉइंट का फिर उसने रेट कट अनाउंस किया, लेकिन वहाँ पे डिमांड नहीं बढ़ रही, वहाँ इन्फ्लेशन नहीं बढ़ रही। China is not able to inflate the market because people are not demanding things. तो ये जो जापान फेस कर रहा है वही चाइना भी फेस कर रहा है। तो again one of the reason could be इसमें जो बताया जा रहा है कि ये जो पैसा है, जो रेट कट करने के बाद जो पैसा है, ये ऑब्वियसली ये bitcoin के अंदर भी जा सकता है या जा रहा है, ठीक है।
ये bitcoin का पैटर्न हम देख रहे हैं, जब से मार्च में ऑल टाइम हाई हुआ था तब से bitcoin कभी लो, कभी हाई, कभी लो, लो, कभी हाई, कभी लो, कभी हाई। इस चार्ट इस चार्ट में ही बताया जा रहा है कि अगर पहली बार bitcoin ने 65,000 यूएस डॉलर पे आ, को अगर होल्ड कर लिया तो ये इस हाई लो के पैटर्न को ब्रेक कर सकता है and bitcoin can make all time high. तो ये यहाँ पे ये पैटर्न को काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा है, बट अगर bitcoin 65,000 यूएस डॉलर को होल्ड करता है so you know this pattern can be broken. और यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि ईटीएफ जो है वो टोटल वन मिलियन bitcoin को ओन करते हैं। It's like almost matching the Satoshi के पास जितने थे, सतोशी के जो वॉलेट्स हैं जिनको हम पतोशीज भी कहते हैं, उसमें वन मिलियन bitcoin के आसपास है। तो bitcoin ETFs are crossing those limits. उसके बाद हम बात करें यूएस की जो मनी सप्लाई है, it is M to, वो uh, वो ग्रो कर रही है। अब ये देखो कि पहले कोविड से पहले इतना मनी सप्लाई था और कोविड के बाद अचानक ये पहाड़ बना दिया, फिर रे, रेट रेट हाइक हुए, उससे फिर पहाड़ को नीचे लाया गया और अब वापस से ये नॉर्मल अपनी रेंज में आ रहा है। और आप ये देख सकते हो ये इंक्रीज, क्योंकि अब रेट रेट कट होने के बाद ये वापस से M two money supply is coming back to its normal. MicroStrategy is one of the greatest success story of the century. किस तरीके से स्टॉक देख रहे हो, बिल्कुल फ्लैट था 2002 से 4, 5, 6, 8, कुछ हरकत नहीं थी, और कैसे माइक्रो स्ट्रेटजी ने अपना टर्न अराउंड कर दिया bitcoin के ऊपर। तो bitcoin MicroStrategy has follow has followed the bitcoin strategy. अब ये बुक की प्ले बुक सबके लिए ओपन है और बहुत सारी कंपनीज इसको फॉलो करेगी कहीं ना कहीं, ठीक है ना। यूएस डॉलर के बारे में बोलते हैं कि इसका डोमिनेंस खत्म हो रहा है, कम हो रहा है, बट भाई अभी भी इस यूएस डॉलर का 49% डोमिनेंस है। यूरो का भाई खत्म खत्म हो रहा है, यूरो का 39% से 21% आ गया है। यूएस का जो है वो ड्रॉप तो हुआ है, विच इज़ लाइक सबसे ज़्यादा हुआ है 12 सालों में, ले, लेकिन फिर भी यूएस की डोमिनेंस अभी भी बहुत ज़्यादा है। और यूरो की गिरी है उनतालीस परसेंट से इक्कीस परसेंट, एंड चाइनीज युआन का इंक्रीज हुआ है दो से पाँच परसेंट। सोचिए चाइना युआन का कितना कम है शेयर जो ग्लोबल पेमेंट्स में, राइट। तो अभी भी यूएस बहुत बड़ा, कहना आसान है कि अमेरिका को, अमेरिका के डॉलर को ख़त्म कर देंगे, यही डोमिनेंस जो है अमेरिका को एक बहुत बड़ी एडवांटेज देता है। चैट जीपीटी, हो हो ये वाला डेटा जाते जाते दिखा रहा हूँ। AI के ऊपर मैं हमेशा कुछ ना कुछ कवर करने की कोशिश करता हूँ। चैट एक एवरेज आदमी का आईक्यू ना सौ है, एल्बर्ट आइंस्टाइन का 160 है, और चैट जीपीटी का जो अभी बहुत ही प्रिमिटिव फॉर्म में, बहुत अर्ली स्टेजेस में, उसका 155 है। सोचो ज़रा कि जो सबसे स्मार्ट आदमी ह्यूमन आज तक अपने रिसेंट टाइम में अल्बर्ट आइंस्टाइन का हमने देखा 155 आईक्यू, 160 आईक्यू, और चैट जीपीटी का ऑलमोस्ट आइंस्टाइन के बराबर आईक्यू पहुंच चुका है। और ये भी बहुत प्रिमिटिव फॉर्म पे है। अगर जब सोचिए कि फ्यूचर में जब AI के जो वर्जन्स आएंगे, जो चैट जीपीटी का वर्जन आएगा दैट कुड बी 500 और 1000 का उसका आईक्यू लेवल जब होगा तब क्या सिचुएशन होगी, राइट? कैसे मैच करोगे एज अ ह्यूमन, कैसे आप मैच करोगे मशीन को in terms of intelligence, right? So that will be like a scary kind of a situation. AI को ना गैर जिम्मेदारा जिम्मेदार होके बड़ी-बड़ी कंपनीज ने अपने फ़ायदे के लिए अ, उसके साथ ऐसा छेड़छाड़ और ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रही हैं, जबकि AI का जो जो भी एक्सपेरिमेंट होना चाहिए था, कई एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि इंटरनेट के ऊपर ओपन इंटरनेट का एक्सेस नहीं होना चाहिए था AI का। क्लोज्ड एनवायरनमेंट में AI के साथ एक्सपेरिमेंट करना चाहिए था और उसके AI एजेंट को इस तरीके से यू नो बनाना चाहिए था, उसे प्रोग्राम करना चाहिए था या सिखाना चाहिए था कि यू नो एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से, राइट? रिस्पॉन्सिबल बिकॉज वो उसको जो AI एजेंट को आप जैसा सिखाओगे, जैसा उसकी यू नो प्रोग्रामिंग करोगे, वो उस हिसाब से यू नो डिज़ाइन हो जाता है। तो अब AI एजेंट को क्योंकि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है वो प्रॉफिट के लिए उनमें होड़ है, तो वो गैर जिम्मेदार तरीके से AI एजेंट को यू नो ग्रो कर रही हैं, उसको इफेक्टिव बना रही हैं। वो ये सोच ही नहीं रही कि इसका फ्यूचर में क्या इम्पैक्ट हो सकता है, ठीक है? तो we are actually creating monster, we are creating a monster. Intelligence ज़्यादा होना कोई बुरी चीज़ नहीं है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का होना या इंटेलिजेंस का कई गुना ज़्यादा होना अ, कोई बुरी चीज़ नहीं थी, ह्यूमैनिटी के लिए अच्छी चीज़ थी। पॉइंट सिर्फ यहाँ पे इतना है कि जब इसको आप गैर ज़िम्मेदार तरीके से जब आप इसको बना रहे हो, तो अब ये AI एजेंट किसको फ़ायदा करेगा? एक्चुअल में तो लोग यही कह रहे हैं कि ह्यूमैनिटी को फ़ायदा करेगा, बट ह्यूमंस तो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में रहते हैं, तो क्या कल को ऐसा नहीं हो सकता कि ये सिर्फ चाइना को फ़ायदा करेगा या सिर्फ यूएस को फ़ायदा करेगा, यू नो, और हम एक कॉन्फ्लिक्ट देख सकते हैं, तो ये उसमें ह्यूमैनिटी कहाँ रह गई, ठीक है? और क्या ये यूएस की कंपनीज को फ़ायदा करेगा? और अगर कंपनी के लेवल पे देखें तो क्या मेटा कुछ ऐसा बना रहा है कि मेटा को फ़ायदा होगा? सो ऑल ये बहुत सारे सवाल हैं जिसके हम डीपर अंडरस्टैंडिंग में ज़रूर जाएंगे, ठीक है? कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ एक बार ही कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करेगा और चैनल पर नई बार पहली बार आए तो सब्सक्राइब करेगा। With this thought, thank you very much.